तो इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा चेल्सी वर्सेस एस्टन विला के बीच। मैच का वेन्यू होगा स्टैमफोर्ड ब्रिज, जो कि चेल्सी का होम मैच है। रात में 10 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। चेल्सी आप सभी जानते होंगे प्रीमियर लीग के बेस्ट क्लब्स में आता है, इवन यूरोप के टॉप फाइव क्लब्स में तो आएगा ही आएगा। लास्ट सीजन चेल्सी ने यूसीएल जीता था और इस season one of the favourites है प्रीमियर लीग टाइटल जीतने के लिए। एस्टन विला एक अच्छा मिड टेबल का क्लब है जिनके परफॉर्मेंसेस प्रीमियर लीग में काफ़ी अच्छे रहते हैं। मैच इंटरेस्टिंग होगा, ऑल्दो इस मैच में चेल्सी अपने हर घर में खेल रहा है, क्लियर कट फेवरेट होने वाला है, लेकिन एस्टन विला ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा वीक है, ये चेल्सी को टो टू टो फाइट दे सकते हैं, स्टिल फेवरेट चेल्सी होने वाली है। अगर मैं आपको इस सीजन की स्टार्ट दिखाऊं तो चेल्सी अभी फोर्थ पोजीशन में, तीन में उनकी दो विक्ट्रीज है, एक ड्रॉ है और सात उनके पॉइंट है। एस्टन विला इलेवंथ पोजीशन में, तीन में एक विक्ट्री है, एक ड्रॉ है और एक लॉस है, चार उनके पॉइंट है। तो देखा जाए अभी शुरुआती तीन मैचेस में भी चेल्सी का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। ये थे उनके स्टार्टिंग तीन मैचेस। सबसे पहले तीन zero Crystal Palace, then दो जीरो आर्सेनल को हराया। लास्ट मैच एक वन वन अच्छा ड्रॉ खेला इन्होंने लिवरपूल के अगेंस्ट। अगर जिसने मैच देखा होगा तो आपको याद होगा कि 45 मिनट से भी पहले चेल्सी टेन मैन में हो गई थी, यानी कि उनके एक प्लेयर रीस जेम्स ने रेड कार्ड खा दिया था। उसके बावजूद अगले हाफ में उन्होंने क्या ज़बरदस्त डिफेंडिंग की थी, सिर्फ टेन मैन के होने के बावजूद। इस वजह से चेल्सी ने मैच ड्रॉ कराया था। तो बहुत अच्छा खेली थी सिर्फ टेन मैन होने के बावजूद भी चेल्सी इस मैच में। और चेल्सी क्या है ना, जब से थॉमस ट्यूगल उनके नए मैनेजर आए, डिफेंसिवली बहुत बहुत सॉलिड रही है। उनके अगेंस्ट गोल मारना बहुत ज़्यादा टफ रहता है, अपोनेंट ईजिली उनके अगेंस्ट गोल नहीं स्कोर कर पाते हैं। एस्टन विला के ये थे स्टार्टिंग तीन मैचेस, तीन दो वॉटफर्ड से आ रहे, उसके बाद दो जीरो न्यू कासल को हराया। कप मैच को अगर हम हटा दे तो पिछला मैच एक एक ड्रॉ रहा है, ठीक ठाक सा स्टार्ट रहा है एस्टन विला का। बाकी मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया, अब बताता हूँ। चेल्सी ने जो स्टार्टिंग तीन मैचेस है ना दोस्तों, इसमें सिर्फ एक गोल कंसीड किया है, वो भी ओपन प्ले से नहीं, मो साला ने पेनाल्टी में स्कोर किया था। यानी कि इससे बदलता है ओपन प्ले से ब्रेक कर पाना चेल्सी को बहुत मुश्किल है। तो ये एस्टन विला के लिए आज के मैच में मुश्किल जरूर हो पाना होने वाला है इनके अगेंस्ट स्कोर कर पाना। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, लास्ट सीजन क्या हुआ ना, दो मैचेस हुए हैं चेल्सी और एस्टन विला के। उन मैचेस में आपको दिखेगा कि एक एक ड्रॉ रहा, दूसरे में एस्टन विला ने अपने घर में चेल्सी को हराया। तो ये एस्टन विला चेल्सी को पिछले मैच जो लास्ट टाइम इनका मैच हुआ उसमें हरा के आ रही है। ऑल्दो इसका मतलब ये नहीं है कि आज भी हराएगी, लेकिन थोड़ा सा एक एस्टन विला के प्लेयर्स के अंदर मोटिवेशन रहेगी कि उन्होंने लास्ट बार चेल्सी को हराया तो वो पूरी तरह से इस बार भी हरा सकते हैं। अब एक स्टेट में आपको दिखाता हूँ, Chelsea are undefeated in their last six home matches against Aston Villa in all competition. तो ये चेल्सी के फेवर में जाता है, पिछले छः होम मैचेस में एस्टन विला के अगेंस्ट वो अनडिफीटेड और ये वाला भी चेल्सी का होम मैच है। तो ये मैंने स्टार्टिंग के आपको सभी चीज़ें बता दी, जितने भी सिनेरियोज मैंने बताए एक तरफ इंडिकेशन कर रहे हैं कि चेल्सी इस मैच में क्लियर कट फेवरेट होने वाली है और हाई चांसेस है आपका अपोनेंट भी स्मॉल लीग में चेल्सी फेवर की टीम लाएगा, तो हम भी चेल्सी फेवर की टीम ले जाने वाले हैं। लेकिन अगर आप जीएल खेल रहे हैं तो दस में से मैं सजेस्ट करूंगा सात कॉम्बिनेशन चेल्सी फेवर के बनाइए, दो या तीन कॉम्बिनेशन आप एस्टन विला फेवर के भी बनाइए, इन केस उलटफेर होता है। वैसे चांसेस मुझे कल कम ही लग रहे हैं, जिस तरह का अभी चेल्सी का स्क्वाड है, one of the best squad है प्रीमियर लीग में, हर पोजीशन में उनके पास अच्छे प्लेयर्स मौजूद हैं, तो इस वजह से चेल्सी फेवरेट्स है। अब हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। उससे पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। Telegram Channel का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले हम बात करेंगे स्ट्रॉन्ग चेल्सी साइड की और इनके ही हम मैक्सिमम सात प्लेयर्स पिक करेंगे स्मॉल लीग में। एस्टन विला के पिक करेंगे सिर्फ चार प्लेयर। प्यूलिसिच और कांटे डाउटफुल है और रीस जेम्स जिन्होंने लास्ट टाइम लिवरपूल के अगेंस्ट रेड कार्ड खाया था, ये इस मैच में सस्पेंडेड है। तो देखें तो मेनली इनके गोलकीपर होने वाले हैं, three in the back Christensen, Thiago Silva और रूडिगर, इसके साथ ही एचपीलिक्वेटा और अलोंसो, ये इनके विंग बैक भी डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है। अब यहाँ पे क्या है ना, अगर थियागो सिल्वा नहीं खेलते तो इनके प्लेस में खेलेंगे ट्रेवर चालोबा। थियागो सिल्वा भी मुझे पता नहीं है, वो ब्राजीलियन प्लेयर का कुछ इशू चल रहा है, मे बी स्टार्ट कर जाए, मे बी ना करे। तो अभी के लिए इनके डिफेंस में तीन या चार डिफेंडर हम श्योरली पिक करेंगे, क्योंकि चेल्सी के क्लीन शीट का भी हाई चांस है, बहुत ज़्यादा ये पोजीशन भी डोमिनेट करते हैं। मिनिमम तीन नहीं तो चार तो आप श्योरली ले जाइए ले जाइए। इन केस किसी को लग रहा है ultra clean sheet, clean sheet आएगी आएगी हंड्रेड परसेंट है, नैरो वन नील विक्ट्री होगी, उस केस में पांचों डिफेंडर भी आप ले जा सकते हैं। फिलहाल के लिए इनके डिफेंस में मेरी number one choice Marcos Alonso रहेंगे। क्या बेहतरीन सीजन किया अभी तक स्टार्टिंग तीन मैचेस में, ऑफेंसिव वर्क भी किया, डिफेंसिव वर्क भी किया, एक गोल भी है। और आपने इनकी फ्री किक देखी होगी तो वो बड़ी ज़बरदस्ती जो इन्होंने गोल मारा था, ये बंदा लेफ्ट साइड से ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट देगा। एवन एक लो स्कोरिंग मैच में अच्छा खासा डिफेंसिव कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन भी रहने वाला है। नंबर टू चॉइस मेरी एचपीलिक्वेटा रहेंगे, जो रीस जेम्स वाली पोजीशन में आज खेलेंगे। वैसे as a right wing back ही थे, लेकिन जब रीस जेम्स खेलते थे तो ये as a right centre back खेलते हैं। आज ये राइट विंग बैक खेलेंगे तो यहाँ से इनको एडेड विड्थ मिलेगी, तो यहाँ पे से एचपीलिक्वेटा असिस्ट पोटेंशियल भी आज के मैच में बढ़ जाएगा इनका, यानी कि असिस्ट भी कर सकते हैं और डिफेंसिव पॉइंट तो देते ही देते हैं। तो एचपीलिक्वेटा, अलोंसो, ये दो मेरी टॉप टू पिक है। Then maybe Christensen, Thiago Silva, Rudiger में किसी के भी साथ आप जा सकते हैं। अभी के लिए मेरी थर्ड चॉइस रूडिगर रहेंगे, बिकॉज ये हेडर्स में अच्छे हैं, ऑल्दो सिलेक्शन क्रिश्चियनसन का हाई है, लेकिन रूडिगर हेडर्स में ज़्यादा अच्छे हैं, कॉर्नर सेट पीसेस के थ्रू हेडेड गोल स्कोर कर सकते हैं। देन फोर्थ चॉइस अगर आप चार डिफेंडर ले आ रहे, मे बी मेरी क्रिश्चियनसन रहे और लास्ट चॉइस थियागो सिल्वा रहे, आप इसका रिवर्स भी कर सकते हैं, फोर्थ चॉइस थियागो सिल्वा या लास्ट चॉइस आपकी क्रिश्चियनसन भी रह सकते हैं। अभी के लिए जहाँ तक है मैं एचपीलिक्वेटा अलोंसो तो श्योरली ले आऊँगा, देन इन तीन में कोई दो डिफेंडर मैं पिक करने वाला हूँ। तो ये चेल्सी का डिफेंस था। मिडफील्ड में जॉर्जिनियो और कोवाचिच खेलेंगे। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जॉर्जिनियो मैं हर मैच में कहता हूँ एक फैंटेसी एसिड है, बीस से पच्चीस पॉइंट देते ही देते हैं। लेकिन अब क्या है ना दोस्तों, चेल्सी की इलेवन में लुकाकू आ गए, तो आई थिंक यहाँ पे जो पेनल्टी होगी अब से वो लुकाकू लेंगे। हालांकि मैं श्योर नहीं हूँ, ये तभी पता चलेगा जब नेक्स्ट पेनल्टी चेल्सी को मिलेगी, लेकिन चांसेस हाई इसी बात के हैं कि लुकाकू पेनल्टी टेकर रह सकते हैं, क्योंकि इतना बड़ा स्ट्राइकर है और ऑब्वियस सी बात है पेनल्टी होगी तो जॉर्जिनियो से ऊपर ही वो लेंगे, तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ। तो यहाँ पे जॉर्जिनियो को एक थोड़ा हमें पिक करने, हम इसलिए भी इनको पिक करते थे चेल्सी के हर मैच में क्योंकि इनके पास पेनल्टी होती थी, तो मे भी अब पेनल्टी लाओ हो, स्टिल जॉर्जिनियो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहते हैं। 20 से 25 सेव पॉइंट हर फैंटेसी मैच में देते हैं, डिफेंसिव पॉइंट उतना अटैक करते नहीं है, ओपन प्ले से गोल असिस्ट नहीं आता, इनका गोल असिस्ट ज़्यादा आता है पेनल्टी सेट पीसेस से ही। स्टिल जॉर्जिनियो अभी के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जब तक मुझे पता नहीं चलता कि नेक्स्ट पेनल्टी टेकर कौन है तब तक मैं जॉर्जिनियो को बैक करूंगा। कोवाचिच अच्छे प्लेयर है, एक रोमिन फ्लैंक है, हर जगह मैदान में खेलते हैं, घूमते हैं, काफ़ी हार्डवर्क करते हैं। इनके साथ दिक्कत क्या है, बस एक दिक्कत है, ये जल्दी सब्सिट्यूट होते हैं। और इस मैच में तो साउल निग्वेज अपना डेब्यू कर सकते हैं, जो एटलेटिको मैड्रिड से यहाँ आए नए प्लेयर हैं, कोवाचिच के प्लेस में आई थिंक 60-65 मिनट में। स्टिल किसी को रिस्क लेना है, कोवाचिच अच्छे खासे आपको डिफेंसिव ऑफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, मे बी जॉर्जिनियो को हटा के कोवाचिच को पिक कर सकते हैं। अभी के लिए मैं जॉर्जिनियो को ही प्रीफर करूंगा देन कोवाचिच को। अब मेसन माउंट इंपॉर्टेंट रहेंगे, सिलेक्शन हाई है, बहुत अच्छा कर रहे हैं जब से चेल्सी में खेलने लगे हैं, गोल असिस्ट दोनों करते हैं। ऑल्दो नया सीजन उतना अच्छा स्टार्ट नहीं किया, स्टिल माउंट जैसे प्लेयर पे हम रिस्क नहीं लेंगे ड्रॉप करने का, तो माउंट को अभी मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। लुकाकू इज लुकाकू, और लुकाकू से सब इस सीजन एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 20 प्लस गोल मारेंगे चेल्सी के लिए, बिग मनी साइनिंग है और हर जगह गोल मारे हैं जहां भी इन्होंने खेला है, प्रूवन गोल स्कोरर है, डेब्यू में अपना गोल मारा, तो लुकाकू सेफ कैप्टनसी ऑप्शन रहेंगे इस मैच में, 100% हमें पिक करके इनको कैप्टन करना चाहिए। काई हावर्ट्स लास्ट मैच में गोल आया लिवरपूल के अगेंस्ट, ऑल्दो मैं काई हावर्ट्स का बहुत बड़ा फैन हूँ, लेकिन फैंटेसी वाइज मुझे थोड़ा यहाँ पे रियलिस्टिक रहना होगा। अभी क्या है ना दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, काई हावर्ट्स का ऐसा है, एक मैच अच्छा जा रहा है चेल्सी के लिए, अगले एक दो मैचेस उतना अच्छा नहीं कर पा रहे, और ये भी मान लीजिए आज का मैच अच्छा नहीं जाता, हावर्ट्स भी सब्सिट्यूट हो जाएंगे sixty, sixty five, seventy minute में, इनके प्लेस में जियाज या वर्नर अंदर आ सकते हैं। इस वजह से अभी मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर आपको लग रहा है गोल आएगा, श्योरली एक डिफेंडर हटाइए, तीन ही डिफेंडर करिए, देन आप काई हावर्ट्स को भी पिक कर सकते हैं, या आप जॉर्जिनियो हटा के काई हावर्ट्स को पिक कर सकते हैं, यानी कि लुकाकू, माउंट, हावर्ट्स हो गए, चार आपके डिफेंडर हो गए। अभी के लिए मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, हो सकता है लाइनअप आने के बाद मेरा दिमाग में कुछ चेंजेस आए तो मैं यहाँ पे Telegram में बता दूँ। अभी के लिए तो मैं हावर्ट्स को पिक नहीं करने वाला। तो ये ओवरऑल चेल्सी की प्रोबेबल 11 है, लगभग यहाँ से सभी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी। हाँ मान लीजिए मैं असल में हावर्ट्स को पिक नहीं कर रहा, लेकिन ग्रैंड लीग में आप क्या है ना, एक टीम में हावर्ट्स को कैप्टन जरूर कर लेना, इन केस 1-0 टाइप की स्कोर लाइन होती है, जैसे लास्ट टाइम लिवरपूल के अगेंस्ट हावर्ट्स ने गोल मारा, हो सकता है वो गोल हावर्ट्स का ही आ जाए और तो आप इनको कैप्टन करेंगे। बाकी इनके डिफेंसिव प्लेयर्स को मैं किसी को वाइस कैप्टन करना, मान लीजिए अलोंसो या एचपीलिक्वेटा, ये टीम आपकी जीएल में वर्क कर सकती है। तो ये चेल्सी की प्रोबेबल 11 थी, यहाँ से लगभग सभी चीज़ें बता दी। हाँ मैं एक लुकाकू का स्टेट बताना भूल गया, ये आप देख लीजिए।
Lukaku has scored in each of their last five Premier League appearances against Aston Villa, netting six goal in total. यानी कि पहले जब लुकाकू एवर्टन और मैन यूनाइटेड में खेलते थे तब की बात है, तब लुकाकू ने छः मैच पांच मैचेस खेले थे एस्टन विला के अगेंस्ट, उनमें सब में इन्होंने स्कोर किया है। तो एस्टन विला इनका one of the favourite opponent है, जिसमें कि पांच मैचेस में छः गोल मारे लुकाकू ने विला के अगेंस्ट। तो ये स्टेट जो है हमें और ज़्यादा यहाँ पे हमारे अंदर डालता है कि हम लुकाकू को इस मैच में क्यों ना कैप्टन करें। तो श्योरली हमारे लुकाकू इस मैच में कैप्टन रहने वाले हैं। तो ये ओवरऑल चेल्सी की प्रोबेबल इलेवन थी। ये इनके इस सीजन के अभी तक के स्टेट है और ये उनके लास्ट सीजन के स्टेट है। स्टेट देख के आपको टीम क्रिएट करने में काफ़ी हेल्प मिल सकती है। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो आप जो है Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। थ्री के यानी कि थ्री थाउजेंड से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही फुटबॉल मैचेस के प्रीव्यू वीडियोस होते हैं इसी यूट्यूब चैनल में मैं पोस्ट करता रहता हूँ। बात करते हैं एस्टन विला की, इनको बहुत बड़े झटके लगे हैं। मार्टिनेज, एमी मार्टिनेज जो इनके मेन गोलकीपर है, one of the best goalkeeper Premier League के, ये शायद नहीं खेलेंगे और बुएंडिया भी नहीं खेलेंगे, तो ये बहुत बड़ा लॉस है। ये दोनों क्यों नहीं खेलेंगे? अभी अर्जेंटीना और ब्राजील वाला जो मैच कैंसिल हुआ था इन्हीं बंदों की वजह से वो हुआ था। ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा, आप गूगल कर लेना, ये दोनों अभी नहीं खेलने वाले। तो स्टीर इनके सेकंड चॉइस गोलकीपर है, सेव्स इस मैच में करेंगे क्योंकि आपके पास अपोनेंट के बाद लुकाकू है तो वो बहुत ऑन टारगेट लेगा, तो स्टीर अच्छे सेविंग पॉइंट दे सकते हैं। अभी के लिए मैं इनके डिफेंस में किसी को ट्रस्ट नहीं करता, उसका रीज़न वही है, अगर चेल्सी तीन चार पाँच गोल मार देगी जो करने में केपेबल है पूरी तरह से, तो डिफेंडर देंगे इनके नेगेटिव पॉइंट। स्टिल किसी के साथ जाना है, मे बी कैश डिफेंसिवली अच्छे हैं, टारगेट का असिस्ट पोटेंशियल अच्छा है, इन दोनों में किसी एक के साथ जा सकते हैं। ऑल्दो कौन सा मिंग्स हेडर में अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ एस्टन विला स्कोर करेगी या ज़्यादा से ज़्यादा एक ही करेगी, इस वजह से अभी के लिए मैं सेंटर बैक तो नहीं लेने वाला। डिफेंसिव वाइज कैश अच्छे हैं, टैकल्स इंटरसेप्शन करते हैं, लेकिन असिस्ट पोटेंशियल टारगेट के बाद अच्छा है, तो ये आपको चूज करना है, आप इन दोनों में किसी एक डिफेंडर के साथ जा सकते हैं। मिडफील्ड में डगलस लुइस डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, ठीक ठाक प्लेयर है, कोई बहुत ज़्यादा टैकल्स इंटरसेप्शन भी नहीं करते, फैंटेसी वाइज इतने बड़े एसेट भी नहीं है, स्टिल कंसीडर कर सकते हो इस मैच में एज अ डिफेंसिव प्लेयर है, ठीक ठाक पॉइंट दे सकते हैं। अभी के लिए मेरे पास इनसे अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। मैकगिन बहुत अच्छा सेंट्रल मिडफील्डर है जो डिफेंसिव वर्क भी करता है, ऑफेंसिव वर्क भी करता है और बीच बीच में चार पाँच छः मैचेस में एक आध गोल असिस्ट कर ही देता है और एक गोल भी अभी मैकगिन का, तो मैकगिन इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अभी के लिए मैं इनको पिक करने वाला हूँ। एलगाजी सिलेक्शन आपको बहुत हाई दिखेगा। और दूसरी बात यह है ना, एलगाजी को वैसे हम पिक नहीं करता, इनको पिक करने का रीज़न क्या है, हो सकता है प्रोबेबल पेनाल्टी टेकर हो, क्योंकि अभी तक विला की दो पेनाल्टी हुई है, एक एलगाजी ने लिया और दूसरी इंग्स ने लिया। अब एक जो एलगाजी ने पेनाल्टी ली ना, उस मैच में इंग्स भी मैदान में थे, तो आई थिंक अभी पेनाल्टी टेकर पहले एलगाजी हैं, तो इस वजह से एलगाजी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और ओपन प्ले से भी गोल असिस्ट कर देते हैं। लेकिन अगर इनका ऑफ डे गया तो ये भी जल्दी सब्सिट्यूट हो जाते हैं। अभी के लिए मैं सेफ जाऊंगा तो एलगाजी के साथ जाऊंगा, किसी को रिस्क लेना है इनको ड्रॉप करना, आप पिक कर सकते हो समवन लाइक लियोन बेली। बेली कौन है?
लास्ट सीजन बायर लेवरकुसन के स्टेट देखना जो बुंदेसलीगा में खेलते हैं, वहाँ लास्ट दो तीन सीजन में हर सीजन दस बारह गोल बंदा मार रहा है। बहुत पेस है, काउंटर अटैक में बहुत लीथल वेपन हो सकता है। अभी के लिए प्रीमियर लीग में नया प्लेयर है, अडेप्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। स्टिल बैली एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन होगा काउंटर अटैक में। अभी के लिए स्मॉल लीग में इग्नोर कर रहा हूँ, कोई बहुत बड़ा रिस्क टेकर है, एलगाजी ड्रॉप करके बैली पिक कर सकता है। ऑल्दो विदाउट गोल असिस्ट मेरे अकॉर्डिंग दोनों ही उतने पॉइंट नहीं देंगे। अब डैनी इंग्स और वॉटकिंस इनके दो फॉरवर्ड होंगे। इंग्स साउथहैम्पटन से यहाँ है, जब ग्रिलिश गए ना उसके बाद इन्होंने दो तीन प्लेयर साइन किया, उसमें से एक प्लेयर इंग्स भी था, वो जो मनी मिली बिग मनी ग्रिलिश वाले मूव से। तो इंग्स प्रूवन गोल स्कोरर है, साउथहैम्पटन में हमने देखा है बहुत गोल मारता है बंदा। यहाँ अभी तक दो गोल एक असिस्ट ऑलरेडी कर चुका है और मैं एनी डे इंग्स को वॉटकिंस वॉटकिंस से ऊपर ही रेट करूंगा क्योंकि इंग्स के पास बहुत ज़्यादा क्वालिटी है as compare to Watkins. Still Watkins का सिलेक्शन आई है लास्ट सीजन इनका टॉप स्कोरर था, लेकिन अभी के लिए इन दोनों में किसी एक के साथ जाना है। मैं इंग्स को पहले प्रीफर करूंगा देन वॉटकिंस। आप चाहे वॉटकिंस को ले सकते हैं या आप चाहे दोनों को ले सकते हैं, लेकिन दोनों को लेने में नेगेटिव पॉइंट ये रहेगा वो दोनों उतने ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट नहीं देंगे। इस इसके बदले इनमें से किसी एक को पिक करके एक एक्स्ट्रा मिडफील्डर हम पिक कर सकते हैं जो हमें डिसेंट डिफेंसिव पॉइंट दे सकता है। या आप दूसरी चीज़ ये कर सकते हैं, इंग्स वॉटकिंस दोनों लीजिए, एलगाजी हटाइए, लेकिन ये थोड़ा रिस्क होगा पेनल्टी वाले मैटर में। इन केस पेनल्टी होती है, क्या भरोसा है एलगाजी पेनल्टी ले ले, हमने पिक नहीं किया तो हम मैच में बहुत ज़्यादा पीछे हो जाएंगे। तो ये मैंने सभी चीज़ें समझा दी। ये एस्टन विला की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग यहाँ से सभी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी और ये इनके इस सीजन के स्टेट हैं। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं इस प्रिडिक्शन के साथ जा रहा हूँ two nil clean sheet victory के साथ चेल्सी की। ऑल्दो थ्री वन भी हो सकता है, क्या भरोसा एक गोल विला भी स्कोर कर दे। फिलहाल जो मेरी डेमो रफ टीम है, गोलकीपर मैंने यहाँ पे एस्टन विला के स्टील लिए हैं, चेल्सी के मैं चार डिफेंडर ले गया हूँ। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, क्रिश्चियनसन या रूडिगर के प्लेस में थियागो सिल्वा पिक कर सकते हैं या चालोबा स्टार्ट करते हैं उनको पिक कर सकते हैं। अभी मैंने लुकाकू लिए हैं, माउंट लिया और जॉर्जिनियो लिए। अब यहाँ पे एक और चेंज हो सकता है, जॉर्जिनियो के प्लेस में मे बी काय हावर्ट्स हम फॉरवर्ड में ले सकते हैं, कैप्टन मेरे लुकाकू हैं। यहाँ मैंने लिए मैकगिन, इंग्स, एलगाजी। अब यहाँ पे मैंने अभी फिर से बता रहा हूँ वो चीज़ बताई जो इंग्स के प्लेस में आप वॉटकिंस ले सकते हैं या आप रिस्क टेकर है एलगाजी के प्लेस में वॉटकिंस ले सकते हैं। तो फिलहाल कैप्टन मेरे लुकाकू है, वाइस कैप्टन से अभी कुछ भी डिसाइडेड नहीं है। जो भी मेरा वाइस कैप्टन होगा, जो भी अपडेटेड फाइनल एसएल टीम होगी, Telegram Channel में अपडेट हो जाएगी, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए।